साथियों, दुनिया के बड़े बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशन, आस्था से जुड़े केंद्र इस बात को स्वीकार कर चलते हैं कि हमारे यहां ज्यादा लोग तभी आएंगे जब हम टूरिस्टों को आधुनिक सुविधाएं देंगे। आज जब टूरिस्ट जहां भी कहीं जाता है, अपने परिवार के साथ जाता है, उसे ease of living भी चाहिए होती है, ease of Travelling भी चाहिए। Gujarat में अनेकों जगह हैं जिनमें भारत ही नहीं दुनिया का बड़ा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनने की क्षमताएं पड़ी हैं, अपार संभावनाएं पड़ी हैं। अगर माता के ही मंदिरों की बात करें तो भक्तों के लिए Gujarat में पूरा सर्किट है। मैं सब माताओं के स्थानों का उल्लेख नहीं कर रहा हूं और Gujarat के सभी कोने में ये शक्ति रूपेण माताएं Gujarat को निरंतर आशीर्वाद देती हैं। अंबाजी है, पावागढ़ तो है ही है, चोटीला चामुंडा माताजी हैं, उमिया माताजी हैं, कच्छ में मातानो मढ़, इतने ही यानी अनगिनत हम अनुभव कर सकते हैं कि Gujarat में एक प्रकार के शक्ति का वास है। कई प्रसिद्ध मंदिर है। आस्था के स्थलों के अलावा भी Gujarat में अनेक जगह हैं जिनकी क्षमताएं अद्भुत है। अभी आपने भी देखा है कि द्वारका के पास शिवराजपुर समुद्री बीच को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिली है, ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। ऐसे स्थलों को विकसित करने पर वहां ज्यादा से ज्यादा पर्यटक आएंगे और अपने साथ रोजगार के नए अवसर भी लाएंगे। आप देखिए, सरदार साहब को समर्पित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा अब कितना बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन बन रही है। जब ये कोरोना शुरू हुआ उससे पहले ही करीब करीब 45 लाख से ज्यादा लोग स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को देखने जा चुके थे। इतने कम समय में 45 लाख लोग, बहुत बड़ी बात होती है। अब स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को फिर से खोला गया है तो ये संख्या फिर तेजी से बढ़ रही है। इसी तरह छोटा सा उदाहरण देता हूं मैं, अहमदाबाद में कांकरिया झील, कांकरिया तालाब तक पहुंचने वालों की संख्या, एक जमाना था वहां से कोई गुजरता नहीं था, दूसरा रास्ता लेता था।
उसका थोड़ा सा रिनोवेशन किया, थोड़ा टूरिस्ट को ध्यान में रख करके व्यवस्थाएं खड़ी की और आज स्थिति क्या है, वहां पर पहुंचने वालों की संख्या अब सालाना 75 लाख तक पहुंच रही है। अकेले अहमदाबाद शहर के मध्य में 75 लाख मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग के परिवारों के लिए ये जगह बहुत आकर्षण का कारण बन चुकी है और अनेक लोगों की रोजी रोटी का कारण भी बनी है। ये सारे परिवर्तन, टूरिस्टों की बढ़ती हुई संख्या, स्थानीय लोगों की आय बढ़ाने भी बहुत मदद करती है। और टूरिज्म एक ऐसा क्षेत्र है जहां कम से कम पूंजी लगती है और ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलता है। हमारे जो गुजराती साथी, और मैं चाहूंगा विश्व भर में फैले हुए गुजराती बंधु भगिनी को मैं आज आग्रह से कहना चाहता हूं, gujarat के ब्रांड एम्बेसडर बनकर आज पूरी दुनिया में gujarat के लोग छाए हुए हैं। जब gujarat अपने यहां नए नए आकर्षण का केंद्र बना रहा है, भविष्य में भी बनाने वाला है, तो दुनिया भर में फैले हुए हमारे गुज्जू बंधुओं से मैं कहूंगा, वो हमारे सभी साथी उनकी बातों को पूरी दुनिया में अपने आप ही लेकर के चले जाएं, दुनिया को आकर्षित करें, gujarat के टूरिस्ट डेस्टिनेशन से परिचित कराएं। हमें इसी को लेकर आगे चलना है, आगे बढ़ना है।